तो गाइज मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं Wrestle India. स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में, जहां पे हम बात करेंगे इस WrestleMania XL behind the curtain documentary के बारे में, जहां पे इतना कुछ हमें जानने को मिला कि क्या बिहाइंड द सीन्स चल रहा था रेसलमेनिया 40 से पहले और क्या Triple H, Nick Khan, the Rock, Roman Reigns, Cody Rhodes, Seth freaking Rollins, इनके प्लान्स कैसे चेंज हुए, व्हाट केम टू लाइट, उसके बारे में हम बात करेंगे। और जब हम बाकी सारी डॉक्यूमेंट्रीज बनाते हैं चैनल पे तो बहुत नरेशन होती है, उसके अंदर स्टोरी टेलिंग होती है, जो कि मज़ा आता है मुझे बहुत बनाने में और आपको सुनने में। लेकिन बिकॉज ये डॉक्यूमेंट्री ऑलरेडी यूट्यूब पे सारी अवेलेबल है, उसका लिंक मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जाके आप उसको देख सकते हैं खुद एक घंटे की। लेकिन इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सारे मेन पॉइंट्स और मैं कोशिश करूंगा एक बार फिर से कि आप लोगों के लिए नरेशन अपनी जितनी बेस्ट रख सकूं उतनी मैं करूंगा ताकि आप लोगों को समझ आए। तो एक हिंदी वर्जन आपको इस डॉक्यूमेंट्री का जरूर यहाँ पे सुनने को मिल जाएगा। तो वीडियो को एंड तक देखते रहें और लाइक बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें भाई। चैनल पर नए हो तो क्या वेट कर रहे हो, सब्सक्राइब बटन दब जाना चाहिए because the content will just keep getting better on Wrestle India. Stay tuned today for AEW Dynamite का रिव्यू भी आज आएगा। अब ये स्टार्ट होती है सीधा प्रेशर ऑफ रेसलमेनिया से कि कैसे ट्रिपल एच के ऊपर और क्रिएटिव टीम के ऊपर प्रेशर होता है। और ट्रिपल एच कहते हैं कि अक्टूबर लास्ट ईयर में 80% ऑफ द कार्ड जो था रेसलमेनिया का वो कंप्लीटेड था। और वो कहते हैं कि ये जो क्रिएटिव है इसको मैं एक जीपीएस की तरह ट्रीट करता हूँ। जैसे जीपीएस में नहीं होता, हम एक डायरेक्शन लगा देते हैं अपनी डेस्टिनेशन की, कहाँ हमें जाना है, और वो हमें बताता रहता है कि कैसे कैसे किधर किधर से जाना है। तो यही चीज़ वो क्रिएटिव में करते हैं कि उनको पता है मेरा फाइनल गोल कहाँ है, मेरा वो नॉर्थ स्टार क्या है जहाँ तक मुझे पहुँचना है, उसके बाद कैसे पहुँचना है भाई खुद पता लगेगा जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे। अब कोडी रोड्स रेसलमेनिया 39 में ऑब्वियसली रोमन रेंस को नहीं हरा पाए थे और ट्रिपल एच कहते हैं वो फेलियर के बाद उनके एक प्लान ये था बिहाइंड द सीन्स कि कोडी रोड्स को बहुत ज़्यादा हॉट ईयर देना है ताकि वो लीड कर सके उस रीमैच में against Roman Reigns at WrestleMania 40। लेकिन इस स्टोरी के साथ साथ एक और भी स्टोरी है, एक और स्टोरी, एक ब्लॉकबस्टर स्टोरी जिसको WWE कई सालों से एग्जीक्यूट करने की कोशिश कर रही है पर कर नहीं पा रही, and that was Roman Reigns versus the Rock. इतनी बार इस चीज को WWE फैंस जानते हैं कि हमें चाहिए मैच, हमें चाहिए मैच, उसके लिए WWE ट्राई कर रही है, लेकिन कुछ रीजंस की वजह से कभी नहीं हो पाया, हम जानते हैं। और ये स्टोरी एक ऐसी स्टोरी है जो quietly behind the scenes build हो रही थी। रॉक कहते हैं वो फर्स्ट टाइम निक खान से बात कर रहे थे इस बारे में दिसंबर ऑफ 2021 में, और उस डिनर पे निक खान ने रॉक को पॉलिनेशियन प्रो रेसलिंग हवाई में जो है उससे कुछ गिफ्ट दिए, और ये जो रेसलिंग प्रमोशन थी वो रॉक की ग्रैंड मदर की थी, और उसकी तरफ से या फिर उससे रिलेटेड कुछ गिफ्ट्स निक खान ने रॉक को दिए। और उस नाइट डिनर टेबल पे पहली बार टच हुआ कि रोमन वर्सेस रॉक का आइडिया कैसा है। और यहाँ पे इसी वजह से रॉक के शो यंग रॉक में उस समय टीज करा गया कि शायद ये जो मैच है वो रेसलमेनिया 39 में ही होने वाला है। लेकिन उसके बाद हम जानते हैं कि कैसे ये प्लान नहीं हो पाया, रेसलमेनिया 39 में मैच कभी हुआ नहीं। और एंडेवर के साथ जब WWE की डील हुई और ये यूएफसी और WWE का मर्जर कंप्लीट हुआ, उसके बाद पैट मैकेफी शो पे सितंबर 15 2023 को रॉक ने आके एक बार फिर से हिंट दिया बहुत बड़ा कि ये जो रोमन रेंस वर्सेस रॉक का मैच है वो एक पॉइंट पे लॉक्ड इन था फॉर रेसलमेनिया 39, लेकिन कभी हो नहीं पाया और अब रेसलमेनिया 40 में, में भी वो हो सकता है। और उसके बाद जब रॉक स्मैकडाउन में वापस आए, वो एपिसोड जहां ऑस्टिन थ्योरी को उन्होंने कन्फ्रंट किया था, वो एक रीजन था रॉक को वापस टेलीविजन पे लाके टेस्ट करने का, ताकि देख सकें कि क्या रिएक्शंस हैं और WWE ऑडियंस कैसे रिएक्ट करेगी अगर हम इस डायरेक्शन में जाएं। लेकिन उस पॉइंट तक उन्होंने कोई हिंट नहीं दिया था रॉक वर्सेस रोमन का ऑन द स्क्रीन. वो हिंट पहली बार मिला हमें मंडे नाइट रॉ पे, जब जिंदर महाल वाली सेगमेंट के बाद रॉक बोलते हैं कि should the Rock sit at the head of the table. और वो पॉइंट था गाइस जहां पे बिहाइंड द सीन्स इसके बाद एक्चुअली टॉक स्टार्ट हुई कि क्या हमको ये मैच करना चाहिए। और Triple H clearly behind the scenes यहाँ पे बता देते हैं कि कैसे जबकि Cody Rhodes versus Roman Reigns एक बहुत बड़ा रीमैच हो सकता है, लेकिन रॉक वर्सेस रोमन का जो मैच है वो बॉक्स ऑफिस है, वो ज़्यादा बड़ा है। और पॉल हेमन भी कहते हैं कि रॉक के रिटर्न ने हमको मिलियन अपॉर्चुनिटीज प्रेजेंट कर दी हैं कि हम क्या क्या स्टोरी में कर सकते हैं जो ऑप्शन एक पॉइंट पे पहले हमारे पास नहीं था। तो रॉक का रिटर्न हुआ टीवी पे और उसके बाद ऑब्वियसली उन्होंने बोर्ड को भी ज्वाइन करा और हमें पूरी बिहाइंड द सीन्स मोमेंट्स दिखाई जाती हैं कि कैसे बोर्ड ज्वाइन करने के बाद वो नए WWE हेडक्वार्टर्स को टूर कर रहे हैं ट्रिपल एच के साथ, जहां पे बॉब बैकलैंड के टाइटल के साथ वो पोज करते हैं, फोटो खिंचवाते हैं। और इसके बाद बोला जाता है कि रॉक, निक खान और ट्रिपल एच ने ये डिसीजन लिया कि हमको कोडी रोड्स की ये जो स्टोरी है वो भी इंपॉर्टेंट है और इसको एडजेसेंट यानी कि साथ-साथ चलाते रखना है, इसको खत्म नहीं करना है, इसको भूल नहीं जाना है। लेकिन हमको ये भी एक्सप्लोर करना पड़ेगा कि क्या रॉक वर्सेस रोमन रेंस हो सकता है या फिर नहीं। और इसके बाद आया वो major turn, because Royal Rumble वाले दिन कोडी रोड्स को ट्रिपल एच आफ्टरनून में वो कहते हैं मैं गया कोडी के पास और मैंने उसको बोला कि देख भाई बहुत ज़्यादा हाई पॉसिबिलिटी है कि रॉक वर्सेस रोमन का मैच रेसलमेनिया में हो सकता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि कोडी रोड्स रॉयल रंबल नहीं जीतेंगे, वो देखना चाहते थे कि क्या हो सकता है, बिकॉज ट्रिपल एच को रिएक्शन चाहिए था, ऑडियंस की तरफ से बिल्ड चाहिए थी, उसके बाद वो अपना डिसीजन लेना चाहते थे। तो आप समझ सकते हैं गाइस कि कितना रिस्की था उस पॉइंट पे कि कोडी रोड्स रॉयल रंबल जीत भी रहे हैं और WWE को कोई आइडिया नहीं है कि रेसलमेनिया में क्या होने वाला है। और इसी पॉइंट पे ऑफिशियली बता देते हैं ट्रिपल एच कि CM Punk versus Seth Rollins official plan था और Rock versus Roman Reigns official plan था फॉर रेसलमेनिया 40, लेकिन सीएम पंक इंजर्ड हो गए और रॉयल रंबल के बाद दोनों मैचेस जो मेंस के हैं वो अप इन द एयर हो गए, बिकॉज कोडी क्या करेगा वो नहीं पता था, बिल्कुल केओस हो गई थी। और सेथ रॉलिंस अपने पोस्ट ओपिनियन में बोलते हैं कि भाई मैं बहुत सारी अच्छी अच्छी रेसलमेनिया बिल्ड्स का पार्ट रहा हूं, but this without a doubt was the wildest build of them all. Triple H कहते हैं कि उस समय एक ऐसी केओस में थे, हमें नहीं पता था कि क्या होगा, लेकिन हमने यही डिसीजन लिया कि ये जो केओस है यही एक मैजिक क्रिएट करेगी। और फरवरी सेकेंड स्मैकडाउन को कोडी रोड्स आके रोमन रेंस को ये बात बोलते हैं कि मुझे तेरी चैंपियनशिप चाहिए बट नॉट एट रेसलमेनिया। और वो पॉइंट था जब रॉक का रिटर्न हुआ और ऑफिशियली WWE ने एंगल दिखा दिया कि रेसलमेनिया का मेन इवेंट वो चेंज करने वाले हैं and it will be Roman versus Rock. और इसके बाद रॉक, रोमन रेंस और ट्रिपल एच की तीनों की एक काफी कमाल की खुशी वाली बैक स्टेज मोमेंट दिखाई जाती है, जहां पे वो एक दूसरे से बात कर रहे हैं कि फाइनली हम फैंस को दे पाएंगे जो लोग इंतजार कर रहे हैं और कितने अच्छे तरीके से हमें प्रेजेंट कर पाए। लेकिन उस नाइट पे Cody Rhodes was the man who was the most disappointed. और आज पहली बार हमें देखने को मिला कि आखिर कोडी रोड्स का रिएक्शन राइट आफ्टर स्मैकडाउन उस समय क्या था, बिकॉज अपनी बस में वो बैठे होते हैं और वो कहते हैं कि देखो इस पॉइंट पे मैं यही बोल सकता हूं कि आई हैव टू बिलीव, ये जो स्टोरी है मेरी वो किसी ना किसी तरीके से खत्म होगी, लेकिन कैसे क्या मुझे नहीं पता, but I have to believe in myself. और ट्रिपल एच इस पॉइंट पे पोस्ट ओपिनियन में कहते हैं कि उस टाइम पे कोडी रोड्स के लिए मैंने उसको बोला कि भाई आई एम नॉट श्योर कि मैं क्या करना चाहता हूं तेरे साथ एट रेसलमेनिया, क्या तेरे प्लान्स होंगे, लेकिन इतना जरूर उन्होंने बोला कोडी को कि इट्स ऑन मी, मैं फिगर आउट करूंगा, मैं वो बताऊंगा। और रॉक इस समय अपना पोस्ट ओपिनियन दे रहे थे, रॉक भी बात कर रहे हैं इस डॉक्यूमेंट्री में, और वो बोलते हैं कि जब ये मोमेंट हुई कि हमने फैंस को बता दिया कि तुम्हें रॉक वर्सेस रोमन मिलेगा, उसके बाद जो पावर है वो वापस वहीं चली गई जहां पर वो बिलोंग करती है, and that is with the fans. और लोग डिसाइड करेंगे कि क्या होगा। और लोगों ने क्या किया, for the next 72 hours straight we want Cody trend हुआ पूरे सोशल मीडिया पे। तो रॉक यहाँ पे डिस्कस करते हैं दो पॉसिबिलिटीज जो उनके पास थी उस टाइम पे वो कर सकते हैं। पहली ये कि हमें नहीं फर्क पड़ता, we will just truck through it, हम इसके थ्रू जाएंगे, हम अपनी मर्जी करेंगे और जो हमें करना है वो हम करके ही रहेंगे, because at the end of the day Rock को डिसाइड करना था, क्रिएटिव को डिसाइड करना था, और अगर रॉक वर्सेस रोमन होता तो होता, किसी को क्या फर्क पड़ता, मैच तो तब भी कर ही सकते थे। और दूसरा ऑप्शन ये था कि फैंस की कहीं ना कहीं सुन लेनी चाहिए कि फैंस आखिर बोल क्या रहे हैं। और ट्रिपल एच भी बोलते हैं किसी भी और टाइम पे रोमन रेंस वर्सेस रॉक से बड़ा प्रॉब्ली रेसलिंग में कोई मैच नहीं है, लेकिन वो टाइम जो था उसमें कोडी रोड्स कितना ओवर है वो पूरी दुनिया को दिखा। और उस पॉइंट पे Dwayne the Rock Johnson decided that they have to pivot. और ये पिवट वाला जो वर्ड है वो इतना ज्यादा चल रहा था रेसलमेनिया से पहले। रॉक कहते हैं मैंने सीधा निक को कॉल किया, ट्रिपल एच को कॉल किया, आरी इमैनुअल को कॉल किया, और मैंने सीधा बोला देखो भाई हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, या तो हम जो करना है करें या फिर हम फैंस की सुने, लेकिन कहीं ना कहीं जो है मेरे को सही नहीं लग रहा, मुझे फीलिंग नहीं आ रही ऐसी कि ये अगर हम करेंगे तो वो सही रहेगा, तो हम इस चीज़ को पिवट करते हैं, कुछ नया सोचते हैं। और रॉक कहते हैं कि भाई देखो ये डिसीजन मैंने इसलिए लिया बिकॉज बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो रेसलिंग इतनी फॉलो नहीं करते, लेकिन रोमन रेंस वर्सेस रॉक के लिए वो रेसलिंग में ट्यून इन होते और वो मैच वो देखने आ जाते रेसलमेनिया में। लेकिन अगर छोटा सा भी सेगमेंट ऑफ फैंस है जिसको ये मैच नहीं चाहिए था, जो अगेंस्ट है उस चीज़ के, जिसको हेट कर रहा है, तो मुझे ये मैच करना भी नहीं था। यहाँ पे वो कहते हैं कि भाई देखो, मुझे ये चॉइस लेनी थी, मेरा ये डिसीजन था and I decided to go with the second option. और मेरा डिसीजन ये था कि Cody Rhodes should finish his story at WrestleMania 40। और ये वो पॉइंट था गाइस जब एक्चुअली ये स्टोरी जो है वो स्टोरी नहीं रही थी and it turned into a cinema. और ट्रिपल एच यहाँ पे बात करते हैं कि कैसे इस टाइम पे मौका था WWE के पास कि वो ब्लर कर सकें ये लाइंस जो फिक्शन और रियलिटी को सेपरेट करती हैं और WWE के फैंस को एक ऐसी स्टोरी प्रेजेंट कर सके जो पहले कभी हुई नहीं, जो कि स्टार्ट हुई लास वेगस की उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से जहां पे थप्पड़ मारा रॉक ने कोडी को। और ये टैग टीम मैच का idea with the big stipulation and a twist और किसी की तरफ से नहीं बल्कि ब्रायन गैविट से आया, जो रॉक के फ्रेंड एक प्रोड्यूसर हैं, सेवन बक प्रोडक्शन में काफी उनका रोल है बड़ा, और WWE के फॉर्मर हेड ऑफ क्रिएटिव भी हो रहे थे कई सालों तक। उनका ये आइडिया था। और इसके बाद हमें बिहाइंड द सीन्स दिखाए जाते हैं उस मोमेंट के, उस फुटेज के, जहां पे रेसलमेनिया की वो कमर्शियल फिल्म करी जा रही है। एक तरफ है रॉक और रोमन रेंस और दूसरी तरफ कोडी रोड्स और सेथ रॉलिंस। और यहाँ पे रॉक और रोमन बात कर रहे हैं, सारे बात कर रहे हैं कि कितना इंपॉर्टेंट ये मोमेंट है। और जब उस मोमेंट में ये चारों घुसे तो उनको समझ आया कि कितनी बड़ी चीज हम यहाँ पे क्रिएट करने जा रहे हैं। सारे लोग इस स्टोरी में जो है वो आइडियाज पिच कर रहे थे और एक आइडिया आया रॉक की तरफ से, उन्होंने अप्रूवल लिया निक खान और आरी इमैनुअल से and he was ready to become the final boss. और इस पॉइंट पर हमें देखने को मिलता है कि कैसे रॉक की ये जो नई एंट्रेंस वो चेंज करना चाहते थे अपने नए कैरेक्टर के हिसाब से, सारी कोलैबोरेशन बिहाइंड द सीन्स हमको दिखाई जाती है कि कैसे इस सिनेमा को बनाने में एक बंदा नहीं, दो बंदे नहीं, पूरी टीम लगी है और कई सारे लोग लगे हैं छोटे-छोटे जगह पे, छोटे-छोटे स्टेप्स में, जो कि इन्वॉल्व थे इस पूरी पिक्चर में जो हमें देखने को मिली। और वो कहते हैं कि जो मेरा डिसीजन था ये फाइनल बॉस बनने का, वो सबसे ग्रेटिफाइंग डिसीजन है, सबसे खुश मैं हूं इस डिसीजन को लेके अपनी लाइफ में, अपनी प्रोफेशनल रेसलिंग के करियर में। वो कहते हैं कि मैं बहुत ग्रेटफुल फील करता हूं कि मैंने सही डिसीजन ले लिया ये करके, कैरेक्टर लेके आके। और ये भी देखने को मिलता है गाइज, ऑब्वियसली हम सारी स्टोरी के बारे में बात नहीं करेंगे, लेकिन जिस तरीके से रॉक जो है वो मार रहे थे कोडी रोड्स को अपने इस फाइनल बॉस के कैरेक्टर में, लेकिन फिर behind the scenes Cody Rhodes खुश हो रहे हैं, अपनी बीटिंग को तो जरूर देख रहे हैं, लेकिन साथ के साथ वो एंजॉय भी कर रहे हैं बिकॉज उनको पता है कि फैंस को कितना ज्यादा ये पसंद आया। और कोडी रोड्स ने रेसलमेनिया से पहले अपनी फैमिली के लिए और सारे मेंबर्स के लिए, अपने फ्रेंड्स के लिए एक डिनर अरेंज किया था ये बताने के लिए कि इस साल वो मैं काम करने वाला हूँ जो मैंने लास्ट ईयर नहीं किया था। और रोमन रेंस भी अपनी रेसलमेनिया की प्रेपरेशन में क्लियरली बोल देते हैं कि ये जो हमने स्टोरी लाइन बना दी है ये और कुछ नहीं, सिर्फ एक आर्ट है।
और ये बिहाइंड द सीन्स हमें देखने को मिलता है फिर रेसलमेनिया के दिन का कि कैसे उस समय प्रेशर है और ट्रिपल एच ने रॉक की एंट्रेंस के लिए कटआउट बनाया ब्राह्मा बुल का और वो रॉक को दिखाते हैं कि कैसे एंट्रेंस प्रिपेयर करी जा रही है। And obviously guys after that WrestleMania night one हुई जहां रॉक और रोमन ने हराया कोडी और सेथ को to turn it into a bloodline rules. और नाइट टू में रोमन रेंस की एंट्रेंस की प्रिपरेशन के बिहाइंड द सीन्स हमको दिखाए जाते हैं। और ट्रिपल एच ने जो किया, जो इस क्रिएटिव टीम ने हमें मार्वल टाइप सिनेमैटिक यूनिवर्स में ले गए नाइट टू में, जहां पे जॉन सीना, अंडरटेकर, ब्लड लाइन और ये सब कुछ देखने को मिला। That was the absolute amazing ending जो हम एक्सपेक्ट कर सकते थे, जहां कोडी रोड्स ने पिन करा रोमन रेंस को to finally finish his story. और ट्रिपल एच के लिए इतना कुछ करने के बाद, इतनी महीनों की मेहनत के बाद, उस केओस को मैजिक में कन्वर्ट करने के बाद सिर्फ आठ घंटे की नींद लेनी थी इससे पहले कि he wakes up again and he does that all over again for WrestleMania 41। तो अगर दुनिया में सबसे छोटा ऑफ सीजन किसी का है, it is the man Paul Triple H Levesque, जिसकी एरा में हम जी रहे हैं, जिसने कमाल का मास्टरपीस इन रेसलमेनिया 40 हम सब रेसलिंग फैंस के लिए बनाया। तो गाइज आठ घंटे का ऑफ सीजन, माय गॉड। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी इस पर लाइक ज़रूर करें। मैं चाहूँगा पूरी डॉक्यूमेंट्री जाके देखें, because most of the things हमने अभी लिव करी हैं, उनको सारा डिटेल में रिकैप करके तो क्या ही होगा, लेकिन ये बिहाइंड द सीन्स डिसीजंस और स्पेशली रॉक की वो बात कि फैंस को सुनना सबसे ज़रूरी है, उस चीज़ की वजह से मैजिक क्रिएट हो पाया and that is what WWE is about. तो guys thank you so much for watching. मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं Wrestle India.